आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगर आप भी Facebook light पर photos upload करना चाहते हैं यानि की photo डालना चाहते हैं तो कैसे upload करें आईए आज की इस वीडियो में जानते हैं तो उसके लिए सबसे पहले Facebook light को open कर लीजिये open करने के बाद आपको right side में उपर की तरफ तीन line शो होंगी तीन line पर आपको touch करना है touch करने के बाद यहाँ पर एक option आएगा view your profile यहाँ पर आपका नाम और photo भी show हो जाएगा तो view your profile पर आप touch करिए touch करने के बाद यहाँ पर आपकी profile open हो जाएगी photos upload करने के लिए आपको नीचे scroll करना है इस तरह से यहाँ पर आप नीचे आएगे तो एक option मिलेगा आपको post का उसके नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं एक option है photo तो आपको photo वाले option पर एक बार touch करना है उसके बाद यहाँ पर आपके phone में जो भी recent photos वीडियोज है वो यहाँ पर आ जाएंगी तो जो भी photo आप upload करना चाते हैं उस photo पर touch करिए अगर आप एक से ज़्यादा photo upload करना चाते हैं तो select कर सकते हैं यहाँ पर हमने यह वाला photo select किया है उसके बाद नीचे next पर आप touch करिए यहाँ पर आपको एक option मिलेगा public friends या फिर friends accept यानि कि अगर आप photos को यानि कि अगर आप अपनी photo पर privacy लगाना चाते हैं तो यहाँ पर लगा सकते हैं तो फिलाल हम public वाले option को select करते हैं यानि कि यह photos सबको दिखेगी उसके बाद नीचे का option आएगा save save पर आप touch करिए उसके बाद यहाँ पर आप कुछ लिख सकते हैं अपनी photo के बारे में तो यहाँ पर आप touch करेंगे इस box पर तो लिख सकते हैं और यहाँ पर आपको एक option मिलेगा tag friends का यानि कि अगर आप किसी को tag करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं location add करना चाहते हैं तो कर सकते हैं और काफी सारे option हैं जो कि आप use कर सकते हैं उसके बाद उसके बाद नीचे एक option मिलेगा post का या फिर उपर भी मिल जाएगा तो touch कर दीजिए post वाले option पर यहाँ पर आपको थोड़ा सा wait करना है और आप देख सकते हैं आपका photo upload हो जाएगा जैसा कि हमारा ये photo upload हो चुका है तो इस तरह से आप facebook light पर photos को upload कर सकते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को like करें चैनल को subscribe जरूर करें